दोस्तों आज के वीडियो में हम सबसे बेस्ट और एक ज़बरदस्त पर्सनल लोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं, जो एक आरबीआई एनबीएफसी अप्रूव कंपनी है। और इस एप्लीकेशन से आप सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे पचास हज़ार रुपये तक की लोन ले सकते हो। और दोस्तों एक कंपनी की सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर कोई भी लेट पेमेंट चार्ज नहीं लगाया जाता। अगर आपसे बाई चांस ईएमआई ड्यू हो जाता है तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा फीस पे करने नहीं पड़ेगी, जितना अमाउंट आपका ड्यू है उतना ही पे करना रहेगा। और उससे भी अच्छी बात दोस्तों कि अगर आप यहाँ पर ड्यू करोगे तो एक कंपनी आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में तो क्या आपको भी कॉल करके परेशान नहीं करेगी। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आप ईएमआई ड्यू करोगे तो आपका सिबिल खराब जरूर होगा, लेकिन एक कंपनी कॉल करके परेशान नहीं करेगी। मैंने दोस्तों इस एप्लीकेशन का यूज़ किया है और आज भी करता हूं, तो मेरे एक्सपीरियंस से मैं यहां पर बता रहा हूं कि यह सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है। और दोस्तों मैंने तो यहां पर टाइम पर रिपेमेंट कर दिया था, तो मेरे सिबिल में भी इसने रिपोर्ट किया और मेरी लिमिट भी थोड़ी बहुत इंक्रीज हुई। लेकिन मेरे एक फ्रेंड ने दोस्तों यहाँ पर मिनिमम छः से सात महीने पहले लोन ली थी और उसका रिपेमेंट नहीं किया, तो उसको कोई भी कॉल वगैरह कोई नहीं आया। लेकिन हाँ, उसका सिबिल बुरी तरीके से खराब हो चुका है। तो उस एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि ये कंपनी आपको या आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल नहीं करेगी और आपको परेशान नहीं करेगी, लेकिन आपका सिबिल स्कोर खराब हो सकता है। तो हो सके तब तक यहाँ पर आपको लेट पेमेंट नहीं करना है। तो एक कौन सी कंपनी है और यहाँ पर लोन के लिए किस तरीके से अप्लाई करना है और हमें यहाँ पर कितनी लिमिट मिली है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो अगर आप अपनी छोटी मोटी जरूरतों को पूरा करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर लोन लेना चाहते हो तो ये वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। सो नमस्कार दोस्तों, jaggu gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज हम जिस बेस्ट पर्सनल लोन एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाले हैं उसका नाम है branch personal loan app. दोस्तों ये बहुत ही बेस्ट और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है जो आप इसकी रेटिंग और डाउनलोड देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हो। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.5 की रेटिंग है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और यहाँ पर आपको रिव्यू भी काफ़ी अच्छे अच्छे देखने को मिल जाएंगे और सारे रिव्यू दोस्तों यहाँ पर आपको इंडियंस लोग का ही मिलेगा। अब दोस्तों आज मैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन का लाइव अप्लाई प्रोसेस बताऊंगा, लेकिन उससे पहले दोस्तों हम इस एप्लीकेशन की कुछ डिटेल देख लेते हैं, उसके बाद हम अप्लाई का प्रोसेस भी देखेंगे। तो यहाँ पर हम डिटेल में देखें तो एक कंपनी सात सौ पचास रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक की लोन प्रोवाइड करती है, जिसमें बासठ दिन से छः महीने का समय मिलेगा और दो परसेंट से लेकर तीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा, जो कि आपकी प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करता है। अगर आपका सिबिल अच्छा होगा, आपने आज तक कहीं पर लोन ड्यू नहीं की होगी, तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत ही हाई अमाउंट की लोन मिलेगी और उस पर इंटरेस्ट भी कम लगेगा। लेकिन अगर आपका सिबिल खराब होगा तो यहाँ पर उस हिसाब से इंटरेस्ट लगाया जाएगा। यहाँ पर आपको जो भी लोन मिलेगी उसका एक छोटा सा एग्जाम्पल देखें तो अगर आप यहाँ से पंद्रह हज़ार रुपये के लोन लेते हो, उस पर आपको छः महीने का टेन्योर मिला है और three point two percent per month के हिसाब से इंटरेस्ट लगा है, तो एक हज़ार निन्यानवे रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी, एक सौ सत्तानवे रुपया जी एस टी लगेगा, दो हज़ार छः सौ चालीस रुपया का इंटरेस्ट लगेगा, दो हज़ार नौ सौ चालीस रुपया का हर मंथ ई एम आई पे करना रहेगा और आपकी पंद्रह हज़ार रुपये के लोन में से तेरह हज़ार सात सौ चार रुपया आपके बैंक अकाउंट में आएंगे और आपको टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा सत्रह हज़ार छः सौ चालीस रुपया। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ एग्जाम्पल है, ये आपकी लोन का कैलकुलेट करने में आपकी मदद कर सकता है, लेकिन इस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर आपको लोन नहीं मिलने वाली है। यहाँ पर आपके प्रोफाइल रिस्क पर आधार पर आपको लोन मिलेगी, तो इसे आपको सही नहीं समझना है। अब इस एप्लीकेशन के रेट एंड फीस की बात करें तो यहाँ पर एक कंपनी सात सौ पचास रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक की लोन प्रोवाइड करती है, जिसमें चौबीस परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट इंटरेस्ट लगाया जाता है और दो परसेंट प्रोसेसिंग फीस लगाई जाती है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात कि एक कंपनी एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी है और इसकी एनबीएफसी का नाम है branch international finance service private limited, यानी कि ब्रांच खुद ही इसकी एनबीएफसी है, इसका कोई भी फाइनेंशियल पार्टनर नहीं है, ये खुद ही यहाँ पर इसकी एनबीएफसी है और यहाँ पर लोन प्रोवाइड करती है। और आगे और भी इसके अदर फीचर देखें तो इस एप्लीकेशन के दोस्तों एक सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर कोई भी लेट पेमेंट चार्ज नहीं लगाया जाता। अगर आपसे यहाँ पर बाई चांस ईएमआई ड्यू हो जाता है तो आपको कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है, आपसे यहाँ पर लेट पेमेंट चार्ज नहीं लगाया जाएगा। लेकिन हाँ, आपका सिबिल जरूर इम्पेक्ट करेगी क्योंकि एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी है। उसके अलावा कोई भी पेपर वर्क करना नहीं पड़ेगा, कोई भी कोलेस्ट्रॉल फीस नहीं लगाई जाएगी और यहाँ पर आपको इस लोन को लेने के लिए आपको किसी भी ऑफिस में विजिट नहीं करना पड़ेगा। आप आसानी से घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन से यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी फोर बाई सेवन कभी भी आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो और quick and easy sign up हो जाता है। और नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी दिया हुआ है। अगर इस एप्लीकेशन में कोई भी क्वेरी आए तो आप यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप एक सैलरीड पर्सन हो तो यहाँ पर आप सिर्फ सैलरी स्लिप देके दस हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक की लोन ले सकते हो। अगर आप विदाउट सैलरी स्लिप लोन लेना चाहोगे तो यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये की लोन मिलेगी और अगर आपके पास सैलरी स्लिप है तो आप यहाँ से दो लाख रुपये तक की भी लोन ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम इस एप्लीकेशन को ओपन करके आगे की प्रोसेस देखते हैं कि इस एप्लीकेशन में हमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले हमें अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन का कुछ फीचर बताया है तो यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें इस एप्लीकेशन में दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर हमारे पास ब्रांच का ऑलरेडी अकाउंट है तो हमें यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अगर हम नए यूजर है तो यहाँ पर हमें दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ऊपर सबसे पहले हमारी कंट्री शो कर रही है जो कि इंडिया है, उसे एज इट इज रहने देना है। नीचे यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन दो तरीके से कर सकते हैं, एक फ़ोन नंबर से कर सकते हैं और एक फेसबुक आईडी से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर फ़ोन नंबर पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमें अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है और सिंपली रजिस्टर न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, यहाँ पर हमें थोड़ा वेट करना है और ओटीपी यहाँ पर ऑटो में ही फिल हो जाएगा और हमारा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और हम पहुँच जाएंगे ब्रांच एप्लीकेशन के होम पेज में, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें लोन के लिए अप्लाई करना है तो हमें यहाँ पर सिंपली अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा।
यहाँ पर फिर से कुछ इस लोन का इंस्ट्रक्शन बताया गया है कि यहाँ पर आप पाँच सौ रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक की लोन ले सकते हो। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको लोन मिलेगी। शुरुआत में हो सकता है कम अमाउंट की लोन मिले, उसके बाद आप उसका रिपेमेंट करते रहोगे, वैसे वैसे आपकी लोन अमाउंट इंक्रीज होती रहेगी। तो यहाँ पर simply start your loan application पर क्लिक करना है तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर अलाउ एक्सेस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो नेक्स्ट पेज हमारे सामने कुछ इस तरीके से आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करना है। तो आइडेंटिटी टाइप पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है कि हम यहाँ पर आधार कार्ड देंगे या वोटर आईडी कार्ड देंगे। तो हमें यहाँ पर आधार कार्ड पर क्लिक करना है तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें हमारी आईडी वेरीफाई करनी है, तो उसके लिए यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बताया गया है कि आपको दो स्टेप कंप्लीट करने होंगे। आपको यहाँ पर आधार कार्ड देना है और एक सेल्फी देनी है। तो यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट दोस्तों हमारे सामने कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी और हमारे सामने कैमरा आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले हमें आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड करना है और उसके बाद हमारी एक सेल्फी देनी है। ये आधार कार्ड और सेल्फी अपलोड हो जाने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी कुछ डिटेल ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी हमारे आधार कार्ड के हिसाब से। हमें यहाँ पर सिर्फ पैन नंबर एंटर करना है और एक ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद इस बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो हमारी सारी डिटेल वेरीफाई में जाएगी और हमारा सिबिल स्कोर और हमारी सारी प्रोफाइल चेक होगी और कुछ ही देर में बता दिया जाएगा कि हम यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं। अगर एलिजिबल है तो कितनी लिमिट के लिए एलिजिबल है। तो बेसिकली यहाँ पर आपकी सारी एलिजिबिलिटी चेक होगी। एलिजिबिलिटी चेक हो जाने के बाद आपको यहाँ पर एक लिमिट दे दी जाएगी, जैसे कि आप हमारे केस में देख सकते हो। इस तरीके से आपको यहाँ पर एक लिमिट दे दी जाएगी। तो हमारे यहाँ पर अभी पच्चीस सौ रुपया की लिमिट अनलॉक है। हम दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये से लेके पच्चीस सौ रुपये के लोन में से कोई भी लोन ले सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये की लोन लेना चाहे तो यहाँ पर हमें पच्चीस सौ रुपया सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों हमारी लिमिट शो करेगी जो कि पच्चीस सौ रुपया है। अब दोस्तों नीचे यहाँ पर हमें सिलेक्ट लोन टर्म्स पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने यहाँ पर दो टर्म्स आएंगे। हम चाहे तो इस लोन को इकतीस दिन के लिए ले सकते हैं और हम चाहे तो इसे बासठ दिन के लिए ले सकते हैं। अगर हम इकतीस दिन के लिए इस लोन को लेते हैं तो हमें यहाँ पर एक ही रिपेमेंट करना होगा जो है पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपया। अगर हम यहाँ पर बासठ दिन के लिए इस लोन को लेते हैं तो हमें यहाँ पर दो रिपेमेंट करना होगा, जिसमें हर ईएमआई में हमें तेरह सौ सत्तीस रुपया तेरह सौ सत्तीस रुपया पे करना रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आपको जितने दिन की लोन की जरूरत है उतने दिन के लिए ही आपको लोन लेनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा टेन्योर सिलेक्ट करोगे तो उतनी ही लोन आपकी थोड़ी महंगी भी हो जाती है। तो आपको कम से कम समय के लिए किसी भी एप्लीकेशन से लोन लेनी है। अगर हम यहाँ पर इकतीस दिन सिलेक्ट करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर दोस्तों उसका पूरा फीस एंड स्ट्रक्चर आ जाएगा। आप यहाँ पर दोस्तों जैसे कि देख सकते हो हमारी लोन है पच्चीस सौ रुपया जो हमें इकतीस दिन के लिए लेना है, तो उस पर यहाँ पर दो सौ चौवन रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी। हमारे बैंक अकाउंट में आएगा बाईस सौ बैतालीस रुपया, अस्सी रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा और हमें यहाँ पर टोटल पच्चीस सौ अट्ठासी रुपया रिपेमेंट करना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ से पच्चीस सौ रुपया की लोन लेते हैं हमारे बैंक अकाउंट में तो हमें एक महीने के बाद साढ़े तीन सौ चार सौ रुपया जितना ज़्यादा चुकाना रहेगा। अब दोस्तों नीचे यहाँ पर एक व्यू लोन डिटेल का ऑप्शन दिखेगा, सिंपल उस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर डिटेल में लोन का सारा चार्ज कुछ आ जाएगा, जिसमें आप हमारे केस में देख सकते हो हमारी लोन है पच्चीस सौ रुपया, दो सौ उन्नीस रुपया कुछ प्रोसेसिंग फीस लगाई गई है, उनचालीस रुपया जीएसटी लगा है, बाईस सौ बयालीस रुपया हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे, अस्सी रुपया इंटरेस्ट लगाया गया है और पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपया हमें टोटल repayment करना है। और यहाँ पर हमारा repayment डेट भी आ चुका है और इतनी तारीख को हमें repayment करना रहेगा। अब दोस्तों इस लोन को हमारे बैंक अकाउंट में लेने के लिए सिंपली यहाँ पर हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पर हम कंटिन्यू करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हमें एक बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। यहाँ पर हमारा ऑलरेडी बैंक अकाउंट ऐड है, लेकिन अगर आप यहाँ पर पहली बार लोन लेते हो तो यहाँ पर आपको बैंक डिटेल ऐड करनी होगी। बैंक डिटेल में आप जिस बैंक अकाउंट में इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हो वो बैंक डिटेल यहाँ पर आपको ऐड करनी है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप अपनी लोन को अप्लाई करोगे तो विद इन बारह से चौबीस घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ये लोन अमाउंट पहुंच जाएगी। तो दोस्तों ऐसे सिंपल तरीके से सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर आप ब्रांच एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। मैंने दोस्तों यहाँ पर ऑलरेडी एक बार लोन ले रखी है। मैं दोस्तों यहाँ पर एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि एक बेस्ट एप्लीकेशन है। यहाँ पर आपके साथ कोई भी फ्रॉड नहीं होगा और यहाँ पर लोन लेने के लिए या repayment करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। मैंने इसके ऊपर दोस्तों ऑलरेडी दो वीडियो बनाए हैं। मैंने यहाँ पर लाइव लोन अप्लाई करके भी दिखाया था और उसका repayment करके भी दिखाया था। अगर वो वाली वीडियो आप देखना चाहते हो तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन अभी यहाँ पर मैं फिलहाल लोन लेना नहीं चाहता। यहाँ पर दोस्तों मैंने 99% प्रोसेस बता दी है आपको। अब दोस्तों यहाँ पर आपको लास्ट एक ही स्टेप कंप्लीट करना है, अप्लाई करना है। अप्लाई करते ही विद इन बारह से चौबीस घंटे के अंदर आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में पहुंच जाती है। मेरे केस में दोस्तों मैंने यहाँ पर नाइट के समय में लोन के लिए अप्लाई किया था तो मुझे भी यहाँ पर बारह घंटे का समय लगा था हमारे लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में आने में। लेकिन अगर आप यहाँ पर दिन के समय में लोन के लिए अप्लाई करोगे तो हो सकता है दोस्तों यहाँ पर एक या दो घंटे के अंदर भी आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में आ जाए। तो इस तरीके से दोस्तों आप ब्रांच एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।